दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं khatauni me ansh nirdharan के बारे में। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि हर गांव में लेखपालों के द्वारा khatauni me ansh nirdharan किया जा रहा था। फ्रेंड जैसे मान लीजिए आपका खेत या कोई भी जमीन है, उसमें चार लोग हैं, तो फ्रेंड उन चारों लोगों का उस जमीन में कितना कितना हिस्सा था, तो वही हिस्सेदारी के लिए ansh nirdharan किया जा रहा था। तो एक बार आप जरूर चेक करिए कि आपके khasra khatauni me ansh nirdharan हो चुका है या नहीं हो चुका है। चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप देख सकते हैं कि ansh nirdharan हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि लेखपाल के द्वारा आपके गांव में घूम घूम करके ansh nirdharan करने का पूरा डिटेल लिया जा रहा था कि उनके घर में कितने आ, मतलब बुजुर्ग लोग थे, उस कितने भाई लोग थे, उस भाई में कितने बेटे थे, मतलब पूरे डिटेल वहां पे नोट किए जा रहे थे। उसी हिसाब से ansh nirdharan किया गया है। तो बहुत सारे लोगों के khasra khatauni में दिखा रहा है और कुछ लोगों में नहीं दिखा रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपके khasra khatauni में आपका दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, ansh nirdharan हुआ है या नहीं हुआ है, सही हुआ है या गलत हुआ है, पूरा डिटेल आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और यहाँ पे टाइप करना होगा भूलेख। भूलेख टाइप करके जब आप सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। इसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके सीधे आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश भूलेख khatauni यहाँ पे लिखा है। तो real time khatauni की नकल देखें पर क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा आ रहा है तो कैप्चा को मैं जल्दी से भर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने कैप्चा को जल्दी से भर दिया। उसके बाद यहाँ पे सबमिट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सर्वर प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, एक दो बार और ट्राई करना होगा क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम आता रहता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जनपद चुने, तो आपका जो भी जनपद है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मेरा है कुशीनगर, कुशीनगर को मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद तहसील, जो भी आपका तहसील है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपके गांव का नेम यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे एग्जांपल के लिए मैं कोई सा भी गांव यहाँ पे ले ले रहा हूँ। तो विलेज सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं खसरा है gaata sankhya खोजें। उसके बाद यहाँ पे खाता संख्या द्वारा आप खोज सकते हैं, खातेदार के नाम के द्वारा खोज सकते हैं, भूमि श्रेणी द्वारा खोज सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे आसान तरीका है कि अगर आपको नाम मालूम है तो नाम से चेक कर सकते हैं, या तो अगर आपका खसरा gaata संख्या मालूम है तो आप खसरा gaata संख्या डाल सकते हैं। तो अगर आपको कुछ भी मालूम नहीं है तो आप अपने खातेदार के नाम द्वारा खोजे पर क्लिक कर देना होगा और जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक कर देना होगा और जो आपका नाम होगा उसको यहाँ पे लिख देना होगा। तो यहाँ पे मैं जैसे यहाँ पे नाम लिख दे रहा हूँ रमेश, रमेश लिख दिया।
और रमेश लिखने के बाद अब सर्च पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे रमेश यहाँ पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे बारी बारी से आपको रमेश पे क्लिक करके आप देख लेना होगा कि कौन। तो फ्रेंड यहाँ पे पहले पिता का नाम लिख देता था तो खोजने में आसानी होती थी, लेकिन यहाँ पे पिता का नाम अब नहीं लिखता है। तो अगर आपका नाम रमेश है तो आपको बारी बारी से सबका यहाँ पे खोल खोल के देखना होगा। अगर आपको खसरा gaata sankhya मालूम है तो आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस वाले पर क्लिक करके और उद्धरण देखे पर क्लिक कर दे रहा हूं और यहाँ पे मैं चेक करने वाला हूं कि इनका ansh nirdharan हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से यहाँ पे कैप्चा डाल के और कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर दे रहा हूं। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक खसरा gaata sankhya 118 और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं गाटे का कुल क्षेत्रफल इतना और हिस्से में यहाँ पे देख सकते हैं ansh nirdharan नहीं हुआ, हिस्सेदारी यहाँ पे नहीं दर्शा रहा है। तो फ्रेंड इस khasra khatauni में देख सकते हैं ansh nirdharan नहीं हुआ है। तो यहाँ से मैं बैक कर ले रहा हूँ। एक नाम सर्च किया है और इस पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ, उद्धरण देखे पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं जो कैप्चा दिया है कैप्चा को जल्दी से भर ले रहा हूँ। और कैप्चा भरने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं इनका खतौनी यहाँ पे आ चुका है। और यहाँ पे इस खतौनी में जितने लोगों का नाम है देख सकते हैं यहाँ पे नाम आ चुका है, पांच लोगों का नाम है, पांचों भाई हैं। तो देख सकते हैं गाटे का क्षेत्रफल यहाँ पे 0.1210 यहाँ पे लिख रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं हिस्सेदारी भी यहाँ पे दिखा रहा है, देख सकते हैं एक बट्टे पांच यहाँ पे सभी लोगों का हिस्सेदारी रहेगा। तो फ्रेंड क्षेत्रफल में भी यहाँ पे हिस्सेदारी दिखा रहा है कि एक भाई का कितना हिस्सा आएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे ansh nirdharan इस khasra khatauni में कर दिया गया है। तो इस तरह से आप भी चेक कर सकते हैं कि आपके khasra khatauni में हुआ है या नहीं हुआ है। तो अगर नहीं हुआ है तो आप अपने लेखपाल से संपर्क कर सकते हैं कि मेरे खतौनी में क्यों ansh nirdharan नहीं हुआ है। तो वो अगर नहीं हुआ रहेगा, भूल गए होंगे तो ansh nirdharan वो कर देंगे, क्योंकि अगर ansh nirdharan हुआ रहेगा तो भविष्य में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो ansh nirdharan करने का बहुत सारा फायदा है। तो ansh nirdharan अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं हुआ है तो उसको जल्द से जल्द आप करवा लीजिए। तो आज की इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।